हेलो एवरीवन, मैं Suman Keshri. फ्रेंड्स, आज की मेरी जो जानकारी है वो है कुछ ऐसे पौधों को लेकर जो बीज से ग्रो किए जाते हैं और मैंने उनके जो बीज होते हैं फरवरी और मार्च के मंथ में ग्रो कर दिए थे, तो मेरे गार्डन में वो प्लांट बनकर रेडी हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, आज उन्हीं पौधों को दिखाऊंगी जो मैंने बीज से ग्रो कर दिए हैं अपने गार्डन में और काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग भी कर रहे हैं और कुछ छोटे छोटे प्लांट भी बने हुए हैं और काफ़ी अच्छी ग्रोथ पर चले हुए हैं मेरे गार्डन में। तो फ्रेंड्स, आज चलिए देखते हैं कि कौन कौन से पौधे बीज से मैंने ग्रो किए हैं और उन पौधों का बीज जो है हम अभी भी अप्रैल के मंथ में भी ग्रो कर सकते हैं अपने गार्डन में, जो बहुत ही इजी तरीके से हमारे गार्डन में चल जाएंगे और पूरी गर्मी हमारे गार्डन में वो फ्लावरिंग भी करेंगे। फ्रेंड्स, तो चलिए देखते हैं कि कौन कौन से प्लांट है जो हमने अपने गार्डन में बीज से ग्रो किए हैं और अभी भी हम अप्रैल के मंथ में उन पौधों का बीज ग्रो कर सकते हैं अपने गार्डन में। फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करूंगी यहाँ पर मैरीगोल्ड के पौधे की। मैरीगोल्ड के पौधे का जो बीज है मैंने इसको फरवरी के मंथ में ही ग्रो कर दिया था और इतनी फास्ट ग्रोथ इसकी हुई है कि भर भर कर अब ये मेरे गार्डन में अप्रैल के मंथ में भी अच्छी खासी फ्लावरिंग कर रहे हैं, आप देख सकते हो। और साइज भी काफ़ी बड़ा मेरे यहाँ पर आया हुआ है मैरीगोल्ड के पौधे का और काफ़ी भर भर कर ये मेरे गार्डन में फ्लावरिंग कर रहे हैं। तो ये भी बीज से अगर आप इसको अभी भी अपने गार्डन में ग्रो करना चाहते हो तो नर्सरी से प्लांट लेकर अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हो। बीज से फ़िलहाल इसको ग्रो करने से कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि शायद ये फ्लावरिंग करे या ना भी करे, लेट करे। तो अगर आप मैरीगोल्ड को ग्रो करना चाहते हो तो इसके प्लांट लेकर आप फ़िलहाल ग्रो कर सकते हो। पूरी गर्मी ये भी हमारे गार्डन में काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग करेंगे मैरीगोल्ड के जो पौधे होते हैं और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं हमारे गार्डन में। और फ्रेंड्स, अब बात करते हैं यहाँ पर कॉस्मोस प्लांट की। कॉस्मोस प्लांट जो होता है ये मैंने इसको एक प्लांट में लेकर आई थी नर्सरी से। तो जब मैं इसका एक प्लांट लेकर आई थी तो इसके जो फ्लावर होते हैं काफ़ी भर भर कर फ्लावरिंग करते हैं ये भी, और जो फूल खिलते हैं तो इनका बीज जो है इधर उधर पोट के अंदर झड़कर जो है गिर जाता है और बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करने के बावजूद ये इन बीज से भी अच्छे से ग्रो हो जाते हैं। इधर उधर जब पोट में इनका बीज डलता है तो जगह जगह पर इनके प्लांट बनकर रेडी हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, कॉस्मोस के जो पौधे होते हैं हमें इनका बीज ग्रो करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, क्योंकि ये हमारे गार्डन में खुद ही जर्मिनेट हो जाते हैं। जब हमारे गार्डन में इनका बीज जो गिरा हुआ होता है तो फरवरी मार्च से इनका प्रोसेस जर्मिनेट होने का स्टार्ट हो जाता है और मार्च अप्रैल तक ये अच्छी खासी फ्लावरिंग हमारे गार्डन में करते हैं। अब इन पर जो है कलियां बन चुकी है तो फ्लावरिंग देने के लिए स्टार्ट हो चुके हैं। तो अभी ये काफ़ी फ्लावरिंग करेंगे हमारे गार्डन में। तो कॉस्मोस के प्लांट को अगर आप अभी भी ग्रो करना चाहते हो तो इसको बीज से ग्रो कर सकते हो, कोई ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। आपके गार्डन में पूरी गर्मी ये येलो कलर के फूल देंगे और बहुत ही खूबसूरत इनके फूल लगते हैं। तो आप इसको अभी भी ग्रो कर सकते हो कॉस्मोस के पौधे को।
और फ्रेंड्स अब बात करते हैं यहाँ पर सदाबहार के पौधे की। ये यहाँ पर हाइब्रिड प्लांट है। तो मैंने इसको मैं कई प्लांट लेकर आई थी, सर्दियों के दौरान काफ़ी ख़राब हो चुके थे जो मेरे पौधे थे, पर उनका जो बीज था मैंने उसको जो है हर पोट के अंदर डाल दिया था, जो आसपास के पोट थे। और मैंने पोट के अंदर जो बीज डाले थे वो अच्छे खासे जर्मिनेट हो चुके हैं, उनके छोटे छोटे प्लांट बन चुके हैं। मैंने यहाँ से उनको रिपोर्ट भी कर दिया है। तो सदाबहार के पौधे जो हाइब्रिड होते हैं वो भी मेरे गार्डन में छोटे छोटे अभी जर्मिनेट हो चुके हैं और काफ़ी अच्छी ग्रोथें कर रहे हैं। मैंने कुछ ही टाइम हुआ इनको ग्रोथ रिपोर्ट किया था अपने गार्डन में। तो सदाबहार के पौधे को भी बीज से ग्रो किया जा सकता है, तो इसको आप अभी भी ग्रो कर सकते हो। पूरी गर्मी ये परमानेंट चलने वाला प्लांट होता है सदाबहार का जो पौधा होता है, और पूरे साल हमारे गार्डन में बना रहता है। इसकी चाहे देसी वैरायटी हो या हाइब्रिड वैरायटी हो। हाइब्रिड वैरायटी जो होती है थोड़ी प्रॉब्लम करती है सर्दियों के दौरान, वो थोड़ी सी प्रॉब्लम में आ जाती है, पर देसी वैरायटीज़ की जो होती है सालों साल हमारे गार्डन में बनी रहती है। और इसके जो बीज डलते हैं खुद ही इनके प्लांट बनकर हमारे गार्डन में रेडी हो जाते हैं। काफ़ी प्लांट इनके बन जाते हैं जगह जगह पर, और बहुत ही ज़्यादा भर भर कर ये फ्लावरिंग करते हैं हमारे गार्डन में सदाबहार के जो पौधे होते हैं। तो आप इसको भी अपने गार्डन में बीज से ग्रो करना चाहते हो तो फ़िलहाल बिल्कुल ग्रो कर सकते हो, बहुत ही आसानी से ये ग्रो हो जाएंगे आपके गार्डन में। और फ्रेंड्स अब बात करती हूँ यहाँ पर मैक्सिकन पिटोनिया प्लांट की। मैक्सिकन पिटोनिया प्लांट जो होता है ये भी बहुत ही भर भर कर हमारे गार्डन में फ्लावरिंग करते हैं। अब इनकी फ्लावरिंग मेरे गार्डन में स्टार्ट हो चुकी है। जो फूल खिलते हैं वो नीचे सुबह खिलते हैं, शाम को झड़ जाते हैं। तो अभी देख सकते हो कितनी कलियां पर बनी हुई है और इससे भी 4 गुना ज़्यादा इन पर बर्ड्स अभी बनेंगी, धीरे धीरे फ्लावरिंग करेंगे। तो अभी ये शाम के टाइम में इसकी वीडियो बना रही हूँ, वरना जो है सुबह के टाइम जो है इनके फूल बहुत ही खूबसूरत लगते हैं खिले हुए। तो ये भी मेरे गार्डन में बीज से ही ग्रो हुआ हुआ है प्लांट। तो मैक्सिकन पिटोनिया के जो बीज होते हैं उनके सीड्स बनते हैं, तो सीड्स हमारे गार्डन में इधर उधर इनके भी डल जाते हैं। तो इस फली के अंदर इनके सीड्स बनते हैं, तो ये इधर उधर डलने के बाद हमारे सभी पोट के अंदर जर्मिनेट हो जाते हैं इनके बीज। तो ये भी हमारे गार्डन में खुद ही जर्मिनेट हो जाता है मैक्सिकन पिटोनिया के प्लांट। एक पौधा आप इसका लेकर आओगे और सैकड़ों पौधे इसके आपके गार्डन में बनकर रेडी हो जाएंगे और काफ़ी खूबसूरत फ्लावरिंग ये करते हैं हमारे गार्डन में। तो आप इसको भी फ़िलहाल भी बीज से ग्रो कर सकते हो अगर आपको कहीं बीज मिलता है मैक्सिकन पिटोनिया प्लांट का, तो ये भी बीज से ग्रो किया जाता है प्लांट। और फ्रेंड्स अब बात करते हैं यहाँ पर कोलियस प्लांट की। कोलियस प्लांट आपने कटिंग से ग्रो किया जाता है, ये तो सुना ही है, पर आप जो है इसको बीज से भी ग्रो कर सकते हो, चाहे इसका कोई भी कलर हो।
तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हो कितनी अच्छी फ्लावरिंग यहाँ पर कोलियस के पौधे पर हो रही है और बहुत ही खूबसूरत इसके फूल जो होते हैं वो लगते हैं। तो इन फूलों के अंदर ही इनके बीज बनकर रेडी होते हैं, जो कि चाहे इसका कोई भी कलर हो। कोलियस के पौधे पर हमेशा फ्लावरिंग होती है, पर वो हम जब पिंचिंग करते रहते हैं पौधे को बूशी बनाने के लिए, तो उस पिंचिंग के दौरान हमारे पौधे पर फ्लावरिंग नहीं हो पाती। तो जब हम अगर फ्लावरिंग लेते हैं इससे तो इसके बीज भी बनते हैं, इनके अंदर ही सीड्स बनकर रेडी हो जाते हैं। तो आप इसको सीड से भी ग्रो कर सकते हो, चाहे इसका कोलियस का कोई भी कलर हो, कोई भी पौधा हो, तो आप इसको हर कलर जो होते हैं इसके बीज से ग्रो किए जा सकते हैं। तो कोलियस के पौधे को भी आप फ़िलहाल भी ग्रो कर सकते हो अपने गार्डन में, अगर बीज से इसको ग्रो करना चाहते हो। ऐसे तो कोलियस का पौधा जो होता है हमारे गार्डन में कटिंग से ही बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है, पर आप इसको जो है बीज से भी ग्रो कर सकते हो अपने गार्डन में। अगर आपको उसका बीज मिलता है तो फ़िलहाल भी ग्रो कर सकते हो कोलियस के पौधे को। और फ्रेंड्स अब बात करते हैं यहाँ पर कैबेज फ्लावर की। कैबेज फ्लावर प्लांट जो होता है ये भी परमानेंट सालों साल चलने वाला पौधा होता है हमारे गार्डन में। थोड़ी सी देखरेख के बावजूद अगर आप इसको बीज से ग्रो करना चाहते हो तो इसको भी बीज से ग्रो कर सकते हो। इसका भी बीज बनता है इन फलियों के अंदर। तो कैबेज फ्लावर का चाहे कोई भी कलर हो, इसके कई कलर आते हैं, तो आप इसको भी ग्रो कर सकते हो। सरसों की तरह जैसे सरसों फली होती है तो ऐसे इनकी फली बनती है और इनके अंदर ही इनका सरसों की तरह ही बीज बनता है। तो आप इसको भी जो है अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हो बीज से, और बहुत ही अच्छा रहता है ये भी बीज से ग्रो करना। इसको हम कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं, पर फ्रेंड्स अगर आपके इसका बीज मिलता है तो बीज से ग्रो करें, वरना आप इसकी कटिंग भी ग्रो कर सकते हो, जो बहुत ही ईजिली हमारे गार्डन में ग्रो हो जाती है। तो ये है कैबेज flower plants. और फ्रेंड्स अब बात करते हैं यहाँ पर अजवाइन के पौधे की। अजवाइन के पौधे को ऐसे तो हम कटिंग से बिल्कुल थोड़ी सी कटिंग लेकर इसकी मिट्टी में टच करा दे तो बहुत ही ईजिली हमारे गार्डन में ये ग्रो हो जाता है कटिंग से। पर आपको जो अगर इसका बीज भी मिलता है तो आप बीज से भी इसको ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि अजवाइन के पौधे पर जो है काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग होती है, तो फ्लावरिंग भी आप इसकी देख सकते हो। तो यहाँ पर ही इसके सीड्स बनकर तैयार होते हैं। तो अजवाइन के पौधे को भी हम सीड से तैयार कर सकते हैं अपने गार्डन में, जो बहुत ही ईजिली ग्रो भी हो जाते हैं और कटिंग से भी तैयार हो जाता है और बीज से भी बहुत ही अच्छे से ग्रो हो जाता है अजवाइन का पौधा, जो कि बहुत ही अच्छा रहता है हमारे गार्डन में। हल्का सा टच करने से ही अजवाइन की खुशबू बहुत ही खूबसूरत आती है इसमें से। तो आप अजवाइन के पौधे को भी ज़रूर ग्रो करें बीज से। तो फ्रेंड्स ये थी कुछ ऐसे पौधों को लेकर जानकारी जो कि हम बीज से ग्रो कर सकते हैं पौधे फ़िलहाल अप्रैल के मंथ में भी। तो मैंने तो इनको जो है फरवरी और मार्च के मंथ में ग्रो किया था। तो अभी आप देख सकते हो कितनी अच्छी ग्रोथ भी इनकी हो चुकी है और बीज से अच्छे से ग्रो हो चुके हैं मेरे गार्डन में प्लांट। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी छोटी सी जानकारी बीज से ग्रो होने वाले पौधों को लेकर। अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स मुझे कमेंट कर ज़रूर बताना, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Okay guys, bye.